हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बात करेंगे globus spirit के बारे में। globus spirit के देखा जाए तो globus spirit stock के बारे में डिस्कस करेंगे हम। दो तीन पिछली कॉन कॉल में क्या बताया गया था प्रमोटर के द्वारा, अभी कॉन कॉल में क्या क्या बताया गया है, क्या क्या नेगेटिव पॉइंट्स है, क्या क्या पॉजिटिव पॉइंट्स है। स्क्रीनर पे डिस इसका फंडामेंटल देखेंगे, बिजनेस बैलेंस शीट वगैरह हम कॉन कॉल से करेंगे और टेक्निकल के लिए हम जेरोधा पे आपको टेक्निकल एनालिसिस करके कर लेंगे। अगर किसी को globus spirit का पिछले कॉन कॉल का भी अगर डिटेल देखना है तो आप देख सकते हैं, मेरा पिछला कॉन कॉल का हमने डिटेल वीडियो डाला था। तो चलिए बात करते हैं पिछली कॉन कॉल, जो अभी कॉन कॉल हुआ है फरवरी 2024 में, वो क्यू फोर ट्वेंटी फोर का कॉन कॉल हुआ है। इससे पहले नौ महीना पहले कॉन कॉल हुआ था, Q four twenty F I twenty three में हुआ था। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं globus spirit. Globus spirit में उससे पहले भी जो कॉन कॉल हुआ उसको भी मैं थोड़ा थोड़ा रिवीजन कर दूंगा। तो चलिए कॉन कॉल को ही पहले डिस्कस करने से पहले थोड़ा वो जो भी पॉजिटिव पॉइंट नेगेटिव पॉइंट है उसको डिस्कस कर लिया जाए। बात की जाए तो हरियाणा में ये इम्पोर्ट ड्यूटी पिछली बार देखा जाए तो globus spirit ने ये बॉटलिंग बल्क बॉटलिंग स्टार्ट किया था। इसमें क्या गया था, तिलक नगर जो इंडस्ट्री है, तिलक नगर को बॉटलिंग के लिए इसने इसने कॉन्टेक्ट लिया था और उसको मैन्युफैक्चरिंग के लिए इसने रेंट बेसिस पे उसको मैन्युफैक्चरिंग के लिए कुछ अपना ग्रीन फील्ड जो भी अपने प्लांट थे उसको भी अपना रेंट बेसिस पे दिया था जिसे वो बना सके। तो आप देख सकते हैं इसकी बोटलिंग उसको नहीं यूज किया है, तो आप उससे ये समझ सकते हैं कि तिलक नगर बोटलिंग आप देख सकते हैं उसका वेबसाइट पे चाहिए, तिलक नगर की वेबसाइट पे चलते हैं, देखते हैं, देखिएगा उसके जो बोटलिंग प्लांट्स हैं, बोतल की जो क्वालिटी है, क्योंकि आपको भी पता है कि इस एरिया में बोटलिंग बहुत ही इम्पोर्टेंट करता है, बहुत ही इम्पोर्टेंट मैटर रहेगा। क्योंकि देखिए globus spirit को खोलते हैं तो globus spirit में आप देख सकते हैं कि इनके बोतल की क्वालिटी आप यहाँ से देख सकते हैं। चलिए प्रोडक्ट में आते हैं, कंज्यूमर लिक्विड। कंज्यूमर लिक्विड में आते हैं, देखिए यहाँ पे बोतल की इनकी क्वालिटी, इनकी बोतल की जो क्वालिटी है उतनी अच्छी नहीं है। देख सकते हैं ये देसी है, Indian made Indian liquid, I M I M L, Indian made Indian liquid, Indian made foreign liquid. तो इंडियन मेड फॉरेन लिक्विड में कुछ क्वालिटी आप देख सकते हैं। ये देखिए इंडियन मेड इंडियन लिक्विड है। चलिए हीर रांझा प्रीमियम से स्पिरिट की बात की जाए, इसकी बोतलिंग देखा जाए तो प्रीमियम देख, देख सकते हैं जी आर एट राजपूताना, और globus spirit डाइजिन रिकवर, ये इनके बोटलिंग जो है बढ़िया से है, लेकिन जो है इंडियन मेड इंडियन लिक्विड का थोड़ा बोटलिंग अच्छा नहीं रहता है, प्रीमियम सेगमेंट में रहता है। क्राफ्ट स्पिरिट में भी देख सकते हैं कि इसकी बोटलिंग क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। तो यहाँ से देख सकते हैं अब इन्होंने डिसाइड किया है 2024 मार्च के बाद से डिसाइड किया कि इन्होंने कंज्यूमर बेस में ज़्यादा फोकस करेंगे। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं पिछली कॉन कॉल का। पिछली तिलक नगर इंडस्ट्री का भी दिखा सकते हैं। तिलक नगर में देख लीजिए, tilaknagar industries का, tilaknagar industries का भी आप देख सकते हैं, उसके भी बोतल की जो क्वालिटी है, पैकिंग क्वालिटी बहुत मैटर करती है। तो यहाँ से इसे समझा जा सकता है कि अभी जो इन्होंने क्यू फोर ट्वेंटी फोर में डिसाइड किया है कि बोटलिंग पैकेजिंग वगैरह पे एक थोड़ा खर्चा ज़्यादा करेंगे और यहाँ से अपना प्रोडक्ट की क्वालिटी को थोड़ा सा कंज्यूम करेंगे, अच्छी क्वालिटी बनाएंगे। ये बढ़िया है क्योंकि देखिए बिजनेस के लिए तो आपको ये पैकेजिंग और बोटलिंग में जितना आप फोकस कीजिएगा, अच्छे अच्छे क्वालिटी प्रीमियम सेगमेंट में ये मैटर करता है। इनका ब्रांड देखते हैं, चलिए तो कोई भी इनका देख लीजिए क्वालिटी निकाल के। उससे क्या है कि तो इनकी पैकेजिंग देख सकते हैं, बोटलिंग देख सकते हैं, थोड़ा बढ़िया है। जबकि globus spirit खुद तिलक नगर को, को बहुत सारा अपना रेंट बेसिस पे दिया था। देखिए पैकेजिंग वगैरह प्लस पैकेजिंग बोटलिंग वगैरह बहुत सही है। तो आप कह सकते हैं कि जो इंडियन मेड फॉरेन लिक्विड है globus spirit जो करेगा वो इसी तरह की पैकेजिंग करेगा। अगर देखा जाए तो radico khaitan, radico khaitan भी इसके कंपेयर में है। तो radico khaitan का देखिएगा तो radico khaitan की पैकेजिंग बोटलिंग बहुत ही अच्छी लगती है और उसके कारण ही उसको premium rate operating profit margin भी उसमें अच्छा है प्रीमियम सेगमेंट में। और यही globus spirit ने अब ये किया है कि आपको करना पड़ेगा। तो इसमें डेट ऑफ बर्थ मांग रहा है क्योंकि ये सब सेंसिटिव है, तो आप देख सकते हैं। तो चलिए अभी हम कॉनकॉल का थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखा जाए तो इनका क्या हुआ था, इससे पहले ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन इनका घटा था। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन क्यों घटा था, तो इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन घटने का पीछे रीजन था इनका घटने के पीछे क्या रीज़न था, तो रीज़न था कि इन्होंने पहले राइस से किया था, राइस से ये लोग इथेनॉल बनाते हैं, जो कि इथेनॉल राइस के रेट बढ़ने से इनका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ गया। तो आप देख सकते हैं कि डिफेंस, डोमेस्टिक और इंटरनेशनल, तो इंटरनेशनल में आते हैं radico khaitan का। तो radico khaitan की आप बोटलिंग देख सकते हैं। बोटलिंग देखने में आपको ये लगेगा कि हाँ ये प्रीमियम सेगमेंट का बोतलिंग है। देखते हैं एट पी एम रामथम्बोर, रामथम्बोर ही अभी नया नया इनका ब्रांड आया है। ये विस्की माने हर सेगमेंट में इनका अच्छा है। आप यहाँ बोटलिंग से देख सकते हैं कि इसलिए इनको प्रीमियम सेगमेंट मिल रहा है और इनका स्टॉक ऊपर भी जा रहा है। तिलक नगर का भी ऊपर जा रहा है, globus spirit लगातार डाउन जा रहा है। तो यहाँ से ये सब आपको पता चल रहा है कि क्या-क्या दिखते हैं। चलिए अभी globus spirit का देखा जाए तो globus spirit में, में कैपेसिटी यूटिलाइजेशन का डिक्रीज हुआ था, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन घटा था। इन्होंने उससे पहले वाले क्वार्टर में कॉनकॉल में कहा था कि इलेक्ट्रिसिटी प्राइस इनका इंक्रीज हुआ है, फ्यूल कॉस्ट बढ़ गया, पावर कॉस्ट बढ़ गया, जिसकी वजह से इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन घट गया। पैकेजिंग कॉस्ट इनका बारह परसेंट बढ़ गया था, जिसने उन्होंने कहा था कि मेरा ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन घट गया है। तो चलिए तिलक नगर और पॉजिटिव पॉइंट क्या था कि तिलक नगर को इन्होंने अपना manufacturing service charge manufacturing service दिया था, जिससे इनको कुछ चार्जेज मिले थे, उससे इन्होंने इन्हें रेंट बेसिस पर सर्विस दिया गया था। बोटलिंग का और उसके बाद एनिमल फीड से बता रहे थे कि जो अपने इनका कचरा है, राइस से कचरा जो निकलता है, उससे क्या करेंगे, एनिमल फीड का भी यूटिलाइजेशन करेंगे, जिससे इनका रिवेन्यू बढ़ेगा। तो इन्होंने कहा था कि अच्छा, उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पर इन्होंने ज़्यादा ध्यान दिया था, ई एन एल पे, ई एन एल अल्कोहल पे ज़्यादा ध्यान दिया था, जिसके कारण इनका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में आप जाइएगा तो आपको ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन घट जाता है। तो इन्होंने वेस्ट बंगाल में ई एन एल ही दिखा था, ग्रेन बेस्ड सब इथेनॉल मेकिंग था, जो ये ग्रेन बेस्ड करते हैं क्योंकि इनका कैपेक्स जो होता है डाउन हो जाता है, इसलिए ग्रेन बेस पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। अभी देखा जाए नए नया mishtann food भी आया है, mishtann food ने भी डिसाइड किया है कि जो इथेनॉल मैन्युफैक्चरिंग करेगा वो किससे करेगा, तो मैन्युफैक्चरिंग, तो mishtann food भी क्या कर रहा है कि इथेनॉल बेस जो बना रहा है वो मेज से ही बना रहा है। तो और अभी ये 2024 में, मार्च 2024 में डिसाइड किया है प्रमोटर ने कि ये भी इथेनॉल जो बनाएंगे और जो प्रीमियम सेगमेंट में बनाने के लिए यूज करेंगे, मेज का यूज करेंगे। तो चलिए इससे पहले देखा जाए तो देखिए ये globus spirit दौरान एक क्वार्टर पहले ये प्रमोट कुछ भी डिसाइडेड नहीं था कि ये मेज से अपना ई एन एल बनाएंगे, लेकिन अब इन्होंने टोटली डिसाइड किया है, यानी एक ग्रीन से जो राइस पे पहले इनका था और अभी मेज पे शिफ्ट हो रहा है। तो आप सोचिए कि एक चीज़ से दूसरे चीज़ पे शिफ्ट होने में भी टाइम लगेगा, तो इसका मतलब है कि एक से दो क्वार्टर लगेंगे इनको अभी प्रॉफिट में आने में। अभी देखा जाए तो इनका अभी इनका एफसीआई से इनका कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, कॉन्ट्रैक्ट बना था जिससे जो ब्रोकन राइस है उससे अपना ये इथेनॉल बनाएंगे, लेकिन वो भी कॉन्ट्रैक्ट सक्सेसफुल नहीं हुआ है, क्योंकि ये आप देख सकते हैं कि इथेनॉल इनका एक दो क्वार्टर का रिजल्ट ख़राब आ रहा है। ख़राब रिजल्ट आने की वजह से क्या है, इससे साबित हो रहा है कि एफसीआई ने जो एग्रीमेंट हुआ था, और अभी देखा जाए तो राइस का प्राइस भी बढ़ चुका है, तो राइस का प्राइस बढ़ने से ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी इनका घट गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। वेस्ट बंगाल में ई था, ग्रेन बेस्ड था, सब सभी ज़्यादातर पेट बोटलिंग अपने से बनाते हैं, ठीक ना। ये क्या है, एनिमल फीड के लिए पेट बोटलिंग है इनका अपना। झारखंड में देखा जाए तो इनका प्रोडक्ट जो सेक्शन चालू होना था 2022 में, जो कि अभी भी नहीं हुआ है, जहाँ पे 32 करोड़ का इन्होंने खर्चा किया था, तेईस से अट्ठाईस बत्तीस करोड़ का लगभग हुआ था खर्चा। नई ज्योग्राफी में रीच, नई ज्योग्राफी में रीच करने के लिए बोले थे, जो कि इनका अभी देखा जाए तो नई ज्योग्राफी में रीच क्या करना, इनका वेस्ट बंगाल और राजस्थान ही अपना इनका रीच कम हो गया है। प्रीमियम सेगमेंट में देखते हैं तो ये इन्होंने कहा था प्रीमियम सेगमेंट में इंटर करेंगे, और ये भी डिसाइड भी कर रहे हैं केवड़ा, केवड़ा इन्होंने कहा दो अगस्त 2022 में लॉन्च करेंगे, और, और फिर से ड्राइजिन वगैरह कब आता है केवड़ा का अभी तो लॉन्चिंग मैंने नहीं देखा। ड्राइजिन इन्होंने हरियाणा तेलंगाना में बेचने की बात की थी, तो हरियाणा में बेच रहे हैं, तेलंगाना में इन्होंने नहीं बेचा। यानी जो कॉन कॉल में ये जो जो बातें कहे हैं उसमें से आप सोचिए कितना परसेंट, हमको लग रहा है बीस परसेंट इन्होंने अचीवमेंट किया है, अस्सी परसेंट नहीं किया है। ग्लोबस ग्रीनफील्ड में भी एक्सपेंशन का था इनका, राइस प्रोडक्शन एफ सी आई से ब्रोकन राइस का किया था, जिससे इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा। उल्टा में ही क्या हुआ, गवर्नमेंट से इन्हें राइस उस अमाउंट में नहीं मिल पा रही, इनका प्रोडक्शन ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन खुद ही घट गया है। और बैंक और देखा जाए हरियाणा में भूसा से, हरियाणा में जो था इनका भूसा यूज करने वाले थे फ्यूल की जगह पावर प्राइस कट करने के लिए, जो कि ये हुआ नहीं। हरियाणा में मार्केट शेयर इनका रिकवर होना था तो हरियाणा में रिकवर हुआ है। राजस्थान में देखा था डीलर गवर्नमेंट होती है, तो राजस्थान में क्या है थे कि जो प्रीमियम सेगमेंट है वो गवर्नमेंट प्रमोट नहीं करती है, सस्ता वाला प्रमोट करती है, जिससे कि इनको दिक्कत होती है राजस्थान में। और बात की जाए तो इनका प्रेजेंट में फिर से पिछले साल इनका था झारखंड बिहार में था 140 के पी एल का, और झारखंड में 60 के पी एल का था, राजस्थान में भी था, हरियाणा में भी था, वेस्ट बंगाल में था। वेस्ट बंगाल में देखा जाए तो इनका 60 के पी एल का था और 140 के पी एल का था अभी एडिशन में। और उड़ीसा में भी था कि ग्रीन फंड ग्रीन फील्ड खरीद के 19 के पी एल का वहाँ पे उड़ीसा में करेंगे। तो देखा जाए इन्होंने बिहार अभी झारखंड कवर नहीं किया है, अभी केवल दिल्ली, राजस्थान, यूपी इन्होंने कवर किया है। तो यूपी इनका अच्छा चल रहा है, बाकी दिल्ली में भी इनका अच्छा हुआ है। ग्रीन फील्ड जो उड़ीसा वाला था इन्होंने अभी कैंसिल कर दिया है प्लांट को कि ये लोग अभी नहीं इस प्लांट को करेंगे, केवल इन्होंने पैसा इन्वेस्ट किया और वहाँ से कुछ भी गेन नहीं हो पा रहा है। ये निगेटिव पॉइंट है। प्रीमियम इनका देखा जाए तो दिल्ली, यूपी, वेस्ट बंगाल, जिसमें वेस्ट बंगाल भी अभी दिक्कत में आ रही है, यूपी में इनका अभी कुछ पकड़ हुआ है प्रीमियम सेगमेंट में।
Price hike tax by global in Haryana. और इन्होंने एक्सपेक्ट किया था कि सभी कंपनियाँ अब प्राइस हाइक करेगी तो ये लोग भी करेंगे, लेकिन इनका प्राइस हाइक नहीं हो पाया। और प्राइस हाइक शायद जहाँ किया है इन्होंने तो वहाँ पे इनका सेल्स घट गया है। हरियाणा में इन्होंने एक्सपेक्ट किया था तो हरियाणा में इन्होंने इंक्रीज किया है और वहीं आपको कुछ रिवेन्यू में पॉजिटिव दिख भी रहा है। बोटलिंग टाई अप हुआ था इनका, कांच के बोतल प्राइस इंक्रीज हो गया था इनका, पेट बोतलिंग यूज करते हैं। इनके कांच वाली जो बोतल है प्राइस इंक्रीज हो गया तो इन्होंने पेट बोतल सोचा था कि यूज करेंगे। राजस्थान और इनका कुछ क्वालिटी था, रा, राजस्थान रम बटोर, ब्लैक लेस रम, ग्लोबस ग्रीन, केवड़ा केवड़ा तो निकालो जिसमें इन्होंने कहा था कि छब्बीस से चालीस रुपया पर बो पर केस इनका प्रॉफिट होगा, लेकिन ये अभी कॉनकॉल में ये बता रहे हैं कि बीस से पच्चीस रुपया पर केस प्रीमियम सेगमेंट में होगा, जो कि उस समय इन्होंने छब्बीस से चालीस दिया था। जो आप देख सकते हैं बहुत ही प्रीमियम सेगमेंट का उस समय टू पॉइंट थ्री करोड़ था, अभी पंद्रह करोड़ एक्सपेंशन कर रहे हैं, तो प्रॉफिट दिखाना चाह रहे थे। तो आप देख सकते हैं कि ये प्रमोटर के द्वारा जो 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 एग्रीमेंट किया गया है वो उसमें से बीस परसेंट इन्होंने फुलफिल किया है और अस्सी परसेंट अभी फुलफिल नहीं किया। चलिए अभी और Q three Q four F Y twenty three का देख सकते हैं। इन्होंने उसमें कहा था मेंटेनेंस शट डाउन बीस दिन हो गया था इनका वेस्ट बंगाल और राजस्थान में, जिसकी वजह से इनको कुछ नुकसान हुआ। प्राइस राइस हो गया था, हरियाणा में फ्यूचर अच्छा नहीं दिख रहा था, पंजाब में प्रीमियम सेगमेंट भी राजस्थान में अच्छा कर रहे हैं, राजस्थान में उस समय अच्छा कर रहे थे, दो राज्य में कार्य बढ़ी थी इनकी, यूपी अभी अभी अच्छा कर रहा है। उड़ीसा में इनका डिस्टिलरी प्लांट को क्या किया गया है, कम्प्लीटली बंद कर दिया गया जो ग्रीन फील्ड में था। और ये एरिया फोकस कर रहे थे पंजाब यूपी वेस्ट बंगाल, इसमें पंजाब यूपी सही है, वेस्ट बंगाल भी ख़राब हो गया है। प्राइस ऑफ राइस देखा जाए तो कम से कम आपको पहले इनको मिलता था अठारह सौ उन्नीस सौ रुपया पर क्विंटल, अभी इनको बाईस तेईस, अभी उस और भी ज़्यादा हो गया है। तो इन्होंने शिफ्ट करने की कोशिश की है मेज पे, और ये मेज पे शिफ्ट करके अब यहाँ पे इथेनॉल प्रोडक्शन करेंगे। और इनका भी देखा जाए तो अभी पिछली कौन के प्रॉफिट आप देख सकते हैं कि अस्सी परसेंट इन्होंने नहीं फुलफिल किया और ट्वेंटी परसेंट ही फुलफिल किया है। और देखा जाए तो न्यू प्रोमिस में आया जाए तो चलिए अभी फंडामेंटल कुछ स्क्रीन से डिस्कस कर लेते हैं, जिससे आप देख सकते हैं कि globus spirit का समरी देखते हैं। तो हमने यहाँ पे आप देख सकते हैं ये I M F L Indian made foreign liquid में इन्होंने ज़्यादा फोकस करना चाह रहा है क्योंकि इसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा है, और I am I L यानी इंडियन मेड इंडियन लिक्विड जो है ये देसी है जिसमें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कम होता है, और ये बल्क डील और हैंड सैनिटाइजर के लिए भी बल्क ई एन एल भी करते हैं, जिसमें इनको गवर्नमेंट से बल्क या किसी और कंपनी द्वारा बी टू बी में इनको प्रॉफिट कम होता है, इसलिए इथेनॉल बेस में नहीं फोकस करना चाह रहे, अभी कंज्यूमर बेस पे जाना रहे और वो भी प्रीमियम सेगमेंट में, जो कि आप देख सकते हैं अभी radico radico khaitan है, तिलक नगर है, जिस तरह मूव करना चाह रहा है उस तरह अब globus spirit फुलफिल करना चाह रहा है। लेकिन इनके क्या है कि मेज पे अभी पहली बार शिफ्ट हो रहे हैं तो इनकी क्वालिटी पता ना कैसे होगा, देखा जाए कितना सक्सेस होता है, फिर से मार्केटिंग में लगता है, तो इसका मतलब है कुल से इनका दो क्वार्टर हमें देखना पड़ेगा। चलिए अभी देख लेते हैं फंडामेंटल। मार्केट का भी इनका पहले बारह हज़ार था, अभी घट के देखिए दो हज़ार हो गया है और ये लगातार डाउन ही जा रहे हैं। करंट प्राइस सत्तर है, स्टॉक का पी सत्रह है, बुक वैल्यू देख सकते हैं तीन सौ इक्कीस है, R O C R O E बढ़िया है, ठीक है, प्राइस टू यानी सस्ता है। तो चलिए चार्ट में आ जाते हैं। चार्ट में आइएगा तो देखिएगा यहाँ पे ईपीएस जो है इनका पहले बढ़ा है, फिर से घटा है, अभी फिर से बढ़ना चालू हुआ है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत वोलेटाइल है। प्राइस टू बुक वैल्यू देख सकते हैं कि पहले सात का था, अब ढाई का हो गया है। प्राइस टू बुक वैल्यू अब ई वी बाई एबिटा भी देख सकते हैं, पहले बढ़ा था, अभी भी बढ़ते जा रहा है, जो कि लो होना चाहिए। तो हमारा क्या होगा, market capital, market market cap upon sale, sale देखते हैं तो सेल इंक्रीज हो रहा है, लेकिन इनका प्रॉफिट क्या हो रहा है, नहीं इंक्रीज हो रहा है। चलिए आगे चढ़ते हैं। प्रोज क्या है इनका, seventy six point C H R last five years है, क्योंकि वो, वो जो लास्ट दो साल बढ़ा, अभी तो लास्ट ईयर भी डाउन ही चला है दो साल से। तो आप देख सकते हैं प्रमोटर का स्टेक भी घटा है, डेप्टर डे इंक्रीज हो गया है कंपनी। चलिए आगे बढ़ते हैं। इनके देखा जाए तो सुलभ विनयार्ड भी अच्छा कर गया, तिलक नगर, यानी इनको छोड़ के बाकी सारी कंपनियां, radico khaitan भी अच्छा परफॉर्म कर गई है पिछले साल एक दो साल में, और ये globus spirit. हाँ, अब देखा जाए तो globus spirit में आइए, सेल्स देखा जाए तो सेल्स क्या है, मार्च तेईस से बढ़ ही रहा है, सेल्स बढ़ रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन क्या हुआ, देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन क्या हुआ, दस चौदह तेरह सात छः, अभी छः परसेंट हो गया। तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कम होने का मतलब क्या है, क्योंकि इनका प्रीमियम सेगमेंट या मैन्युफैक्चरिंग सेगमेंट ज़्यादा चल रहा है, प्रीमियम सेगमेंट अभी नहीं अचीव कर पाए हैं। आप देखिए नेट प्रॉफिट देखा जाए छत्तीस उनतालीस तेरह पैंतालीस, ये जो पैंतालीस आया भी है तो इसमें देख सकते हैं कि ट्वेंटी इनका प्रॉफिट है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स ट्वेंटी है, लेकिन नेट प्रॉफिट पैंतालीस है, क्योंकि ये टैक्स में क्या किए हैं अभी जो है इनका टैक्स सेविंग में इन्होंने क्या किया, पहले इसे पहले इन्होंने टैक्स स्लैब पुराने इनकम टैक्स के अनुसार करते थे, अभी ये टैक्स स्लैब जो है नए टैक्स रेजिम के थ्रू कर रहे थे, जिससे उनको तीस करोड़ का बेनिफिट हुआ है। वहीं इसमें आपको पंद्रह करोड़ जो अभी मिला है, पंद्रह करोड़ कहीं बाद में मिलेगा। तो देखिए तो बीस अब पंद्रह सॉरी बीस अब पच्चीस पैंतालीस हो गया है, तो तीस करोड़ का लगभग इसमें प्रॉफिट हुआ था, पाँच करोड़ कहीं और भी कुछ हुआ होगा। चलिए आज भी देखते हैं सेल, तो सेल भी देख सकते हैं इंक्रीज हो रहा है, सेल इंक्रीज हो रहा है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन घट गया है, जिससे नेट प्रॉफिट इनका घट गया है। लेकिन पिछली साल से जाएगा तो बढ़िया है, पिछली क्वार्टर के कंपेयर में दिया गया तो इस क्वार्टर भी बढ़िया है, क्योंकि बावन तिरपन बावन सत्रह बीस, यानी अब कुछ सुधरने के चांसेस लग रहे हैं। लेकिन देखा जाए अभी एक दो क्वार्टर और भी हमको लग रहा है कि टाइम लगेगा।
सेल्स ग्रोथ देखा जाए तो पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, बाईस परसेंट और सोलह परसेंट। तो टी टी एम में सोलह परसेंट है, यानी तीन साल से भी जो एवरेज सेल है उससे भी घट गया है। और प्रॉफिट देखा जाए तो पिछली तीन साल का जो है सत्ताईस परसेंट है, अभी टी टी एम माइनस दो परसेंट है, यानी प्रॉफिट ग्रोथ निगेटिव में चल रहा है। सी ए जी आर देखा जाए तो निगेटिव में ही चल रहा है। और देखा जाए तो तीन साल नहीं, पिछली दो साल में अच्छा किया, उसके बाद दो साल से खराब ही रिटर्न है। आर ओ ई बढ़िया है, आर ओ सी ठीक ठाक है, एवरेज फंडामेंटल भी उतना कुछ अच्छा खा खा नहीं सकते हैं, लेकिन कुछ एक दो एक दो क्वार्टर देखा जाए और भी बॉटम फिशिंग जिसको करना होगा, इसमें अगर देखा जाए तो उसको कभी भी इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए जो साल भर के लिए इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। ये बॉटम फिशिंग के लिए है, इसमें जिनको उन्हीं को इन्वेस्ट करना चाहिए जो चार से पाँच साल के लिए इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं। अभी हमारे हिसाब से इसमें एक दो क्वार्टर और भी रुक जाना चाहिए। चलिए इक्विटी देखते हैं तो इक्विटी सही है। रिजर्व देखिए तो इसमें इनका बढ़ रहा है रिजर्व। बोरोइंग जो है इनका बढ़ रहा है, बोरोइंग भी ठीक है, उतना कोई ज़्यादा खास नहीं है, उससे कोई दिक्कत नहीं पड़ेगा। अब देखिए क्योंकि इनको अभी मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इनको एक्सपेंशन नहीं करना है तो इनको कैपेक्स में भी पैसा नहीं लगेगा। और देखा जाए तो फिक्स एसेट है, फिक्स एसेट इनका बढ़ा हुआ है। करंटली इनका करंटली वर्क investment 155 करोड़ का है, investment जीरो है अभी, ठीक है। इनके investment अभी करना भी नहीं है। Cash from operating activity positive है, जो कि बहुत बढ़िया है इस कंपनी के लिए। चलिए एक दो पॉइंट इनके ठीक ठाक भी हैं। R O C cash conversion cycle यहाँ पे सब रेशियो जो है, डे रेशियो जो है इनके कुछ ख़राब भी हुए कुछ अच्छे भी हैं। चलिए प्रमोटर का स्टेक देखा जाए तो घटा हुआ है। प्रमोटर का स्टेक इसलिए घटा हुआ है क्योंकि एक दो क्वार्टर में आज रिजल्ट अच्छा नहीं आने वाला है। एफ आई का घटा हुआ है और डी आई का भी घटा हुआ है, यानी पब्लिक को ही माल चिपकाया जा रहा है। पैंतीस से बयालीस परसेंट, यानी देख सकते हैं सात परसेंट हो गया। एफ आई में देखा जाए तो आप देख सकते हैं कि एम एम आई टी जो है पहले भी था इन्वेस्टेड, अभी भी इन्वेस्टेड है, बाकी और एफ आई द्वारा कम किया गया है। डी आई में देखिए तो motilal oswal ने इन्वेस्ट किया था पिछले दो क्वार्टर में, फिर से इस क्वार्टर में एग्जिट कर गया। इसी समय मैंने प्रॉफिट बुक भी किया था जो कि हज़ार। चलिए टेक्निकल देख लेते हैं। टेक्निकल आइए तो टेक्निकल में एनालिसिस करते हैं। तो टेक्निकल में आइए, टेक्निकल तो यहाँ से देख सकते हैं कि globus spirit, तो globus spirit में आके globus spirit में देखेंगे तो इनका ग्राफ कुछ ऐसा है जो कि वीकली में देख इस पर दिखाई नहीं देगा पूरा, तो वीकली बेसिस पे आते हैं और चलिए इसको एनालिसिस करते हैं। तो देखिए यहाँ पे motilal oswal ने देखा जाए तो यहाँ पे जो बाइंग है आप देख सकते हैं, यहाँ से 900 से ऊपर लेकर आप देख सकते हैं बारह तेरह सौ तक जो है ये motilal oswal फंड द्वारा ही बाइंग किया गया और उसी के द्वारा ही बढ़ाया गया है। और फिर से उसके बाद एग्जिट किया गया motilal oswal द्वारा, तो ये लगभग हज़ार पे आ गया है। motilal oswal ने इसमें एग्जिट कर लिया है अपने बाइंग लेवल से पहले।
तो आप देख सकते हैं बड़े प्लेयर को आप अगर उनका चाल पकड़ लीजिएगा तो सही है, नहीं तो आप उसमें फंस सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि 2020 के बाद ये मूवमेंट हुआ है, लगभग स्टॉक जो है आपको सात से आठ गुना हुई है, उसके बाद लगातार गिरावट है। आप देख सकते हैं कि अक्टूबर 2021 से अभी तक लगातार ही गिरावट है। इसमें देखा जाए तो कोई अगर बॉटम फिशिंग करना चाहे तो भी हम मेरे हिसाब से रिस्की है, क्योंकि जब फंडामेंटल इतने कमज़ोर हैं और कॉन कॉल में जो प्रोमिसेस किए जा रहे हैं पीछे कॉन कॉल में, वो प्रमोटर द्वारा कंप्लीट नहीं किया जा रहा है और कुछ नए अनएक्सपेक्टेड चीज़ें भी कर कर ली जा रही है, जैसे मेज से भी बनाना है जो कि एकदम नया नया इनके लिए होगा, जो कि अगर देखा जाए तो बेवरेज सेक्टर में आपको कंज्यूमर सेक्टर में देखा जाए तो टेस्ट का बहुत मैटर करता है, टैक्स सेविंग बहुत मैटर करता है। चलिए टैक्स सेविंग में इन्होंने बढ़िया किया है, टेस्ट का मैटर करेगा, ब्रांडिंग का, प्रीमियम का, एडवर्टाइजमेंट का, नए ब्रांड को लाने में फिर से उसके बाद एडवर्टाइजमेंट करना पड़ता है। तो चलिए अभी देखते हैं, इसमें अगर देखा जाए तो अभी अभी मेरे हिसाब से एक दो क्वार्टर रुकना चाहिए, क्योंकि ये अभी यहाँ से भी गिरेगा, क्योंकि ये पॉजिटिव अभी एक क्वार्टर पॉजिटिव दिखा दिया गया है, वो भी टैक्स स्लैब की वजह से कुछ बेनिफिट मिल गया है और कुछ प्रीमियम सेगमेंट कुछ इनका गवर्नमेंट को द्वारा इथेनॉल का मैन्युफैक्चरिंग की वजह से भी आ गया। तो हमको लगता है कि एक दो क्वार्टर और भी अभी इनका डल रहेगा, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी घट ही रहा है, तो हो सकता है मे बी स्टॉक जो है 500 के आसपास मिलने की, वहाँ पे आप बाई कीजिए। एक दो क्वार्टर रुक जाइए। टेक्निकल देखा जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सत्रह सौ गया था, उसके बाद डाउन होकर आठ सौ आया, फिर से यहाँ से बढ़ा, जो motilal osawal ने बाई किया, फिर से motilal osawal ने सेल भी कर दिया, ये डाउन आ गया। और यहाँ पे मुझे लग रहा है जब उसका एनालिसिस motilal osawal का आप देख सकते हैं, चलिए आपको हम दिखाते हैं motilal osawal का यहाँ पे स्टेक। तो आइए globus spirit में जब जाइएगा इन्वेस्टर में, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि motilal osawal ने ये बाइंग किया है, आपको जून में, सितंबर और दिसंबर वाले में जीरो हो गया है। तो यहीं से आप देख सकते हैं Motilal Oswal mid cap fund, Motilal Oswal excellence fund, Motilal Oswal opportunity equity fund. तो आप देख सकते हैं इनके बड़े, इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन का जब एनालिसिस फेल हो गया है, तो आप देख सकते हैं कि इनका दिसंबर में क्या है, दिसंबर में इनका यानी यहाँ पे इनका जीरो है। तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे उन्होंने सेल किया है और वो ये ये सब बाई किया होगा। तो आप देख सकते हैं कि बड़े प्लेयर के बाद में कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन है जिसकी वजह से वो एग्जिट किया है। अब एक दो क्वार्टर देखिए उसके बाद कीजिए। अगर इससे बड़ी बढ़िया देखा जाए तो तिलक नगर और radico khaitan में है कुछ, वहाँ पे investment कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस बार के कॉन कॉल का कुछ एनालिसिस कर, कर लेते हैं। तो हम कॉन कॉल को आपको दिखाएंगे, थोड़ा बहुत एनालिसिस करते चलेंगे और उसके बाद उस पॉइंट को भी देख लीजिए। और इसमें मैं तो कहूँगा एक दो क्वार्टर अभी भी वेट कीजिए और देखा जाए। चलिए हमने पॉइंट नोट कर लिया है, उसको थोड़ा बहुत हम डिस्कस कर देते हैं। तो globus spirit में आइए, इस बार का फरवरी नौ को 2024 को कौन कॉल हुआ था, जो आपको नौ महीने बाद कॉन्फ्रेंस कॉल हुआ है। इसमें देखा जाए तो नाइन मंथ के बाद अर्निंग आया है। एफ सी आई सी इनका जो प्रोडक्शन था रॉ मटेरियल का, उसमें कोई ना कोई दिक्कत हो गई है, जिससे इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी घट गया है और इनके द्वारा एफ सी आई द्वारा जो पूरा करना था वो पूरा भी नहीं हुआ है।
चलिए अभी आपको हम थोड़ा सा डिस्कस कर देते हैं। और इनका रॉ मटेरियल जो था वो क्या था, टूटा हुआ चावल था, यानी राइस था, ग्रीन राइस, जो अभी एफ सी आई नहीं पूरा कर पा रहा है। तो इन्होंने मेज पे फोकस करना चाहा है। मेज जो है, अब मेज का प्रोडक्शन, रॉ मटेरियल, उसका ट्रांसपोर्टेशन खर्च और फिर से नए जगह पे जाके सब कुछ सेटअप करना, फिर से उसको टेस्ट बनाना, ये सब बहुत चैलेंजिंग है। उड़ीसा का इनका प्रोजेक्ट करेंटली होल्ड पे है, देख सकते हैं। उड़ीसा गवर्नमेंट से इसको सपोर्ट नहीं मिली होगी तो शायद हो सकता है। कंट्रीब्यूशन 8.5 कम कंज्यूमर रिवेन्यू, देखिए 8.1% जो है इनका कंज्यूमर रिवेन्यू से है, जो less than 1% of previous financial year था, जो अभी तो इन्होंने कंज्यूमर सेगमेंट में ही अपना कंज्यूमर सेगमेंट में ही अपना इम्प्रूवमेंट करना चाहा है, इसीलिए क्योंकि पिछले साल इनका 1% था, इस बार 8.1, जो कि यही पॉजिटिव पॉइंट है। टैक्स देखा जाए तो टैक्स सेविंग में भी इनका पॉजिटिव पॉइंट है, इन्होंने टैक्स इस बार सेविंग किया है। इनोवेटिव पैकेजिंग में काम कर रहे हैं। राजस्थान इनको और भी राजस्थान में अभी कॉन्फिडेंस आने में इनको और टाइम लगेगा। राजस्थान में इनको दिक्कत क्या है कि वहाँ पे प्राइवेट टेंडर होता है। प्राइवेट टेंडर होने की वजह से क्या है कि वहाँ प्राइवेट टेंडर ही डिसाइड करती है कि कितना मार्जिन होगा, जो कि होलसेलर और रिटेल के बीच है, तो जिसके लिए इनको थोड़ा सा वहाँ परेशानी हो पड़ रहा है। न्यू ब्रांड इन्होंने नॉट आउट करके एक निकाला है। राम बहुत सारे और भी ब्रांडेड निकाले। प्राइस इन्होंने बताया कि प्राइस इनके पंद्रह रुपया पर केस वैल्यू और वैल्यू प्लस में इनका बीस रुपया होगा, जो कि इससे पहले वाले कॉन कॉल में इन्होंने छियालीस रुपया पैंतालीस रुपया बताया था, अभी ये पंद्रह बीस रुपया घटा के कर दिए हैं। तो यानी कहने का मतलब है सब जगह फुटबैक हो रहा है। टैक्स रिजीम में इन्होंने अभी देखा जाए तो पच्चीस दशमलव एक परसेंट दिया है, जो कि पहले इन्होंने पैंतीस परसेंट टैक्स दे करते थे। तो यहाँ से इनको कुछ पुराने टैक्स रेजिम में इन्हें चौंतीस पैंतीस परसेंट देना पड़ता था, नई टैक्स में इन्होंने पच्चीस से सत्तर परसेंट दिया है। ये अच्छी काम किया है इन्होंने। चलिए आगे बढ़ते हैं। और उसके बाद इनका अड़तीस परसेंट जो स्टेक था बोर बिवरेज लिमिटेड में, वो घट के इनका कम हो गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मेज क्रॉप में रबी मेज के हार्वेस्ट करने के बाद अब देखिए मेज में क्या है कि मेज में जो है इनको स्टोर भी करना पड़ेगा, जैसे राइस को स्टोर करते हैं। बता रहे हैं sixty seven percent global ethanol E N A capacity in East India में। अब इनका जो भी ईस्ट इंडिया पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, ईस्ट इंडिया में ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, तो वहाँ पे इनको प्लांट अपना लगाना पड़ेगा, जिससे मेज़ का और मेज़ का ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट भी बढ़ेगा राइस में थोड़ा, तो मेज़ स्टोरेज में इनका करना पड़ेगा। Government not start buying paddy has been product procuring last kharif marketing season. बोल रहा है कि जो एफ सी आई का एग्रीमेंट हुआ था ये प्रोक्योर नहीं कर पाई भी और अभी मिलिंग स्टार्ट नहीं हुआ है, जिससे इनको शॉर्टेज हो रहा है सप्लाई में। तो सत्तर परसेंट अस्सी परसेंट वुड बी राइस।
अभी भी ये बता रहे हैं कि सत्तर से अस्सी फिफ्टी परसेंट लगभग मेज पे आना चाह रहे हैं, जिससे फुल्ली तो ये नहीं शिफ्ट हो जाएंगे मेज पे, लेकिन राइस और मेज दोनों को मिक्स करके चलेंगे। लेकिन अपने इथेनॉल प्रोडक्शन को मेज में फिफ्टी परसेंट करना चाह रहे हैं कम से कम, जिससे इनको क्या हो कि, कि मेज से भी डिपेंडेंसी रहे, जिससे ये राइस पे फुली ना डिपेंडेंट रहे। दिल्ली इनका एबिटा पॉजिटिव रहा है, फर्स्ट स्टेट ऐसा हुआ है, और दिल्ली के बगल में ही आपको यूपी है, हरियाणा है, पंजाब है, तो यहाँ पे इनका मेरे हिसाब से सही रहना चाहिए। तो अभी इनका दिल्ली में तो बढ़िया रहा है, पॉजिटिव पॉइंट रहा है। लार्जली इंडियन प्रोटीन, जो इंडियन का प्रोटीन इंग्रेडिएंट है, और जो ये डी डी जी एस है, डी डी जी एस जो इनका एनिमल फीड सप्लीमेंट है, जो कि इनके बगास से बनता है आपको राइस से और मेज से, तो ये इनका वहाँ पे भी कुछ अर्निंग है। जो protein seventy five percent production of volume maize size D D G S बोल रहा है कि ऑलमोस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट जो डी डी जी एस करेंगे ये आपको मेज वॉल्यूम से ही करेंगे। कैश कैश इक्विवेलेंस, उसके बाद बात current investment that you made, I am guess that your whole operation is outside manufacturing. चलिए अभी ये यूपी में जो इनका अच्छा एक है, देखिए इंटर स्टेट होता है, एक इंटर स्टेट होता है, तो ये लोग जिस स्टेट में बनाते हैं उसी स्टेट में बेचते हैं। जैसे एक स्टेट में बनाए दूसरे स्टेट में बेचें, ये इस पर फोकस नहीं करते हैं, तो यही इनका इंटर स्टेट ही बिजनेस चलता है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट वगैरह देखते होंगे, इसलिए इनका ये पॉलिसी होगा। E N A has moving along with average cost of raw material. E N A price जो हो रहा है इनका मूव करता है, क्योंकि रॉ मटेरियल का प्राइस जैसे मूव करेगा वैसे वैसे, तो अभी राइस का प्राइस इंक्रीज है तो इनका बनाने का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन घट जा रहा होगा। Reduction of the volume, reduction in the market. R R G R, ये राजस्थान की बात हो रही है, राजस्थान में इनका six से सेवन परसेंट एवरी केस रहेगा दस में से, तो राजस्थान इनका ठीक ठाक है। और वहाँ का भी थोड़ा सा दिक्कत है कि वहाँ पे होलसेलर और रिटेलर के बीच जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है वो वहाँ पे R R S G S M decide करती है। एलेवन से नाइन परसेंट भी हो गया है, और वहाँ पे इनका प्रॉफिट मार्जिन पहले एलेवन परसेंट था जो घट के नाइन परसेंट हो गया है। और इन्होंने कहा कि अब जो इसमें इनका बॉटलिंग प्लांट है, इससे इनको क्या होगा, जो पैसा इनका बॉटलिंग में क्या होगा और पैकेजिंग में क्या होगा, इनका सेव होगा। ठीक है, इनका अपना अपना बॉटलिंग है और ये इनका एक्सपीरियंस भी हो गया है। और तिलक नगर को इसमें एक्सपो एक्सपीरियंस तिलक नगर से इनको बहुत सारा बेनिफिट भी मिला हो लगा मैन्युफैक्चरिंग में, और इन्होंने एक बार ट्रायल भी कर लिया, जो ये बहुत बढ़िया बात है इनके लिए। बॉटलिंग का भी देखा जाए तो इनका अच्छा है, कंज्यूमर पर फोकस करेंगे सही है।
रेडी टू ड्रिंक ड्रिंक पे भी ये जाना चाह रहे हैं। Capability risk has rice must paddy biomass done term contraction power अभी भी, भी ये बता रहे हैं कि point rally is power and fuel should remain in control. ठीक है, तो अभी अभी तो देखा जाए तो जो भी कंपनी आ रही है उनके पावर और फ्यूल के जो कॉस्ट हैं अभी सबके घट गए हैं, क्योंकि पावर का कॉस्ट क्या हो गया, कम हो गया, तो इनको भी पॉजिटिव होना चाहिए। लेकिन इनके बैलेंस शीट में अभी भी ये नहीं दिख रहा है कि पॉजिटिव है, ये अंडर कंट्रोल बता रहे हैं, जो कि ये सब सब में क्या है, मिनिमाइज हो चुका है। इंटर स्टेट आउटर इंट्रा स्टेट, ये केवल इंट्रा स्टेट ही सेल करते हैं, एक स्टेट दूसरे स्टेट में नहीं जाते हैं, वो इनकी अपनी पॉलिसी है मार्केटिंग की। अब आज करते हैं capacity will under utilization because F C I. F C I के द्वारा जो इनका एग्रीमेंट हुआ था, अभी अभी सी बात है कि उतने अमाउंट में हो सकता है कि ब्रोकन राइस ना मिला हो। I M F L business इनका लुकिंग वेरी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि उसमें प्रॉफिट मार्जिन बढ़िया है। Thirty thirty five East India fuel requirement has been link with the long term leakage Coal India. इन्होंने बताया कि थर्टी थर्टी फाइव परसेंट इन्होंने जो कोल इंडिया से एग्रीमेंट किया है, इससे पहले एफ सी आई से किए थे, वो भी सक्सेस नहीं हुआ। अब देखिए कोल से की रहे हैं, ये थर्टी फाइव परसेंट वो भी है, थर्टी थर्टी फाइव परसेंट ही है, तो कुछ खास ज़्यादा मैटर करेगा नहीं। Maize is little more profitable than rice. इन्होंने बताया कि मेज़ जो है जो उससे राइस से ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। अब देखा जाए कहीं ये भी तो हो सकता है कि मेज़ की मेज़ का कॉस्ट बढ़ जाए तो उसमें प्रॉफिट आपका कम हो जाए। सिमिलर टू मानते हैं अगर मेज़ और राइस में सिमिलर सिमिलर है तो भी बहुत बढ़िया है, जो पुराना इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन आ जाएगा जो कि बहुत बढ़िया रहेगा। तो एक से दो क्वार्टर अभी देखते हैं, उसके बाद इनमें क्या क्या इंप्रूवमेंट हो रही है। More capital available deploy on consumer business. Consumer business में ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। अभी इन्होंने इससे पहले मैन्युफैक्चरिंग में कैपिटल अपना लगाया, अभी कैपिटल अपना ये कंज्यूमर बिजनेस में लगाएंगे, तो ये भी एक तरह से इरेशनल इनका बिजनेस investment रहा है। Rational making further investment in pure ethanol plant, जो इन्होंने इथेनॉल प्लांट में लगाया था वो अभी मान लीजिए मैन्युफैक्चरिंग इनका बल्क जो प्रोडक्शन होता है उसमें काम आ जाएगा, लेकिन कंज्यूमर में इनका investment कम है और फिर से उनका कैपिटल investment करना पड़ेगा। अभी ये बता रहे हैं कि ये मैन्युफैक्चरिंग प्लांट में investment इनको नहीं करना है। Then इनकी taking place in pure ethanol capacity, अभी प्योर इथेनॉल कैपेसिटी के लिए इनको कोई कैपिटल investment नहीं करना है। बता रहे हैं कंज्यूमर बिजनेस इनका रेगुलर ग्रोथ है और ये भी बिजनेस स्केल भी है इसका। दिल्ली बिकम प्रॉफिटेबल स्टेट इनका बन चुका है, जो फर्स्ट ऐसा हुआ कि इतने जल्दी में आगे प्रॉफिट कर गए हैं, ये बताना चाह रहे हैं। Uttar Pradesh Delhi Rajasthan clear government single party government है, जहाँ दिक्कत इनको नहीं है, मेजोरिटी और सिंगल पार्टी भी है। वेस्ट बंगाल में इनको थोड़ा सा दिक्कत है क्योंकि कंप्लीट डिफरेंट है इनमें, थोड़ा बहुत वहाँ पे दिक्कत है इनको। राजस्थान यूपी में मेन राजस्थान और यूपी में इनका प्रॉफिटेबल चलेगा। हरियाणा में भी थोड़ा सा इशू आ रहा है और वेस्ट बंगाल इनका कम्प्लीटली इशू ही अभी है। उड़ीसा में इनका प्लांट टोटली बंद हो चुका है। कैपेक्स या ग्रीन फ़ील्ड था, वहाँ पे भी इनका investment हो चुका है और वहाँ से इनकम नहीं आ रही है। चलिए और दिख, देखते हैं। मार्केट इज़ प्राइवेट, ये आपको बात हो रही है वहाँ का, राजस्थान का और वेस्ट बंगाल का कि क्या क्या दिक्कतें हो रही है। तो वेस्ट बंगाल में वहीं पे होता है। वेस्ट बंगाल बता रहे हैं कि मैनेज किया जाता है डिस्ट्रीब्यूटर के द्वारा और डिस्ट्रीब्यूटर फिक्स मार्जिन कर देता है, फिक्स मार्जिन गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है और ये सब दिक्कत आ रही है। तो यहाँ भी, भी इन्होंने पॉजिटिव अप्रोच नहीं आ रहा है। हरियाणा का भी इसमें बात किया गया है, होलसेल डिमांड एंड सप्लाई पे डिपेंड करता है। तो चलिए ये रहा। अब बात कर लेते हैं स्क्रीन का बात कर लिए। अब इनका देखा जाए तो अभी कंज्यूमर प्रोडक्शन में अभी भी काफ़ी प्रॉब्लम है। उड़ीसा में ग्रीनफील्ड का कैंसिल हो चुका है, टैक्स रेजिम इनका बढ़िया रहा है, फोकस कर रहे हैं कंज्यूमर बड़ी बढ़िया है। दिल्ली का इनका पॉजिटिव पॉइंट रहा है, बोटलिंग का पॉइंट इनका बढ़िया है जो तिलक नगर को इन्होंने सर्विस लीज पे भी दिया था। बोटलिंग फ़ीस अब एनिमल का फ़ीड का भी इनका थोड़ा सा बिजनेस बढ़ने वाला है। राजस्थान चलिए मैन्युफैक्चरिंग राजस्थान में थोड़ा दिक्कत है, वेस्ट बंगाल में दिक्कत है। और देखा जाए तो सिमिलर एक कंपनी है mishtann food जो मेज से इथेनॉल बनाती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इधर लगभग थ्री हंड्रेड परसेंट वो भी प्रॉफिट दी है। तो मुझे लगता है कि मेज में हो सकता है कुछ प्रोडक्शन पॉजिटिव आए। अब आइए डिस्कस कर लेते हैं। हमने जो आपको दिखाया कि हमने भी इसमें जो हमने लगभग यहाँ पे आप देख सकते हैं 900 के आसपास बाइंग किया था और मैंने इसमें 1230 के आसपास निकल गया लगभग। आपको देख सकते हैं कि 30 से 40 परसेंट शायद उस प्रॉफिट था उसमें और मैंने शायद और भी नीचे बाई किया था और एवरेज करके ये ऐसे तो 50 परसेंट दिखा रहा है, लेकिन मैंने 30 से 40 परसेंट ही इसमें प्रॉफिट बुक किया था। जिसे motilal oswal बाई किया था मैंने उससे पहले बाई कर लिया था, motilal oswal बेचने से पहले मैंने एग्जिट कर गया था। तो आप किसी भी स्टॉक में बाई और एग्जिट करने का सही टाइमिंग बहुत ज़रूरी है। चलिए आज बात करते हैं अपना प्रॉफिट मेरा लगभग तीस चालीस परसेंट था। motilal oswal को देख सकते हैं कि उतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन उसने एग्जिट कर गया, तो हमें भी एग्जिट करना चाहिए मेरे हिसाब से। अगर किसी के पास एस एल भी है दस बीस परसेंट तो आप यहाँ से एग्जिट कर जाएँ, क्योंकि क्या पता ये इससे भी ज़्यादा फोर हंड्रेड के आसपास भी सपोर्ट ले आके, तो ये बहुत ज़्यादा ही आप देख सकते हैं अस्सी परसेंट वैल्यू डिक्रीज हो गया है। चलिए अभी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। मेरा यूट्यूब चैनल stock technofunda है, stock technofunda पे globus spirit का डिस्कशन किया है, इससे पहले वाले कॉनकॉल को भी डिस्कस किया है। तो चलिए बहुत बढ़िया रहा। आप इससे आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको बढ़िया कैसा लगा और किसी और कंपनी का डिस्कस करना है तो आप ज़रूर कमेंट में लिखें। Thank you, thank you so much, God bless you.